हाई फ्रेंज्स आप सभी का स्वागत है इन हाउस रेसिपीज में काफी दिनों के बाद हम मिल रहे हैं आज और आज में सिखाने वाली हूं एक रिक्वेस्टेड रेसिपी जो कि है आटा गुंदने की घंचयां खाना जब हम बननाशीकते हैं यह बनन जाहते हैं तो सबसे पहले चीज आती हैं वह तो हथी आटा गुषन जो की काफी डिफार्ट लगता है उन्हें जिनने बनाना नहीं आता यह नहीं आता यह काफी सिंपल है मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ही स्रेप्स में आए देखते हैं कैसे बनाया जाता है या गुंदा जाता है आटा आटा कोई भी हो सकता है जिसे बेसन का भी हो सकता है मिसी रोटी बनाने के लिए गिहूं का आटा हो सकता है मैदा हो सकता है बटूरे बनाने के लिए तो उन्हें कैसे गुनना चाहिए आए देखते हैं तो मैं आपको बताऊंगी कि आटे को स्मूथ और सॉफ्ट कैसे बनाया जाता है जिससे रोटी या जो भी आ बनाना चाहें वो किस तरह से सॉफ्ट बनेगा हम गुंदेंगे आज गेहु का आटा आटा गुंदने के लिए हम लेने वाले हैं आटे के साथ साथ पानी तो पानी नॉर्मल वाटर आपको लेना है और सर्दियों में आप थोड़ा गरम पानी यूज़ कर सकते हैं वार्म वाटर और गर्मियों में नॉर्मल वाटर आप इस्तिमाल करें तो आए देखें इसे कैसे गुंदने वाले हैं आटा जितना भी आप ले पानी की क्वांटिटी उसी हिसाब से हम देखेंगे जितना जितना हम थोड़ा थोड़ा डालेंगे पानी आटे के हिसाब से हमें डालना है तो आईए स्टार्ट करते हैं आटा गुंदना सब्से पहले कि थोड़ा से पाशिखेजे रिमाइए बाता पाशिखेसी करें इसे मिक्स करें कि अपने नहीं करने है म annucle नहीं, मूपने सारा पानी एक सार डाल देना है थोड़ा थोड़ा पाशिखेस अ 극ंथ कि शbr hops आप देख रहे हैं अब इसमें और थोड़ा सा पानी एट करें और इसी तरह से बार बार थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे गुंदें अब आपने काफी कम पानी लेना है क्योंकि आटा जो है वो काफी अपतक अहत तक जो आप गुंद चुका है थोड़ा सा ले और फिर से मिक्स करें और इसे प्रेस करें इस तरह और मिक्स करते जाएं इसे आपने दबा दबा कर इस तरह से गुंदना है और सॉप्ट बनाना है जितना आप इसे गुंदेंगे उतना ही ज्यादा अच्छा फलफी और सॉफ्ट होता जाएगा और आपकी जो रोटी है या परांटा है वो काफी अच्छा बनेगा आटा जितना स्मूथ होगा जितना आप उसे गुंदेंगे आपको बेलने में काफी असानी रहेगी इस तरह से सारा जो है यह सुखा आटा आप इसमें लगा लें और इस तरह से गुंदें दबा दबा कर अज़िए अच्छे से स्मूथ और सॉफ्ट बन जाए तो आप इसमें पानी ना एड़ करके अपने हाथ को पानी से थोड़ा गीला कर ले और उसके बाद अगयने से इ अच्छे से स्मूथ और सॉफ्ट बन जाए अगर आटा हलकाता ड्राय हो जाए आपका हाथ ड्राय हो जाए तो अगयन आप अपने हाथ को गीला करें रादर दन आटा या इसमें पानी एड़ करनें आटा जो है वो थोड़ा फैला फटा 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 सा ना लगे तब तक आ अब आप इससे रोटियां बनाएं और या परांटे बनाएं और सबको खिलाएं यह रेसिपी आपके काम आएगी और आप जो भी मेरे टिप्स ही है उन्हें इस्तेमाल करेंगे आटा गुनते समय अगर कुछ भी ऐसी चीज है जो मैंने एक्स्पें की और आपको समझ नहीं तो डू राइट मी मैं आपकी प्राब्लम या कोई भी जो भी आपको नहीं समझाया वह आपको एक्स्पें करूंगी थांक यू सो मच पर बिंग विदिन आउस रेसिपीस